Hello and welcome, आपका बहुत बहुत स्वागत है swaniti inititative और jaano द्वारा आयोजित इस वीडियो में, जिसमें आज हम आपको बताने वाले हैं कि Bhim app क्या है, आप इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं और ये कितनी सेफ है। तो आइए अब आपको बताते हैं कि Bhim application दरअसल है क्या। Bhim application Indian mobile payment application है जिसे National Payment Corporation of India ने बनाया है और इस ऐप पर आप यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस की मदद से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन बहुत आसानी से कर सकते हैं। इस ऐप को बनाने के पीछे का गोल ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस को प्रमोट करना है ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम सिटीजन्स जो हैं वो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकें सेफ और सिक्योर तरीके से। तो आइए अब आपको बताते हैं कि आप Bhim application को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो Bhim application को यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको google play store से ऐप को डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आपको ऐप को ओपन करना होगा और अपनी प्रेफर्ड लैंग्वेज चूज़ करनी होगी। आपको मैं बता दूं कि Bhim application बीस लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। ओपन करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर मेंशन करना होगा जो आपके बैंक के साथ रजिस्टर्ड है। साथ ही आपको एक फोर डिजिट का पासवर्ड जो है वो सेट करना होगा। सेट करने के बाद आपको जो आपका अकाउंट है बैंक का वो यहाँ पर लिंक करना होगा। साथ ही एक यूपीआई पिन क्रिएट करना होगा जो आप अपने डेबिट कार्ड के लास्ट की सिक्स डिजिट्स की सहायता से कर सकते हैं और आपका बैंक अकाउंट, आपका Bhim application में आपका अकाउंट जो है वो बिल्कुल रेडी है पेमेंट्स करने के लिए। तो अब आपको बताते हैं कि कौन Bhim application को यूज़ कर सकता है। तो बेसिकली कोई भी वो इंसान जिसके पास बैंक अकाउंट नंबर है, उस बैंक अकाउंट से उनका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है और साथ ही उनके पास डेबिट कार्ड है, वो इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ कि कौन-कौन इस एप्लीकेशन को यूज़ करके पेमेंट कर सकता है, आप अपनी इस एप्लीकेशन के अकाउंट के थ्रू किस-किस को पेमेंट कर सकते हैं। तो बेसिकली आपके दोस्त, रिश्तेदार, ऑनलाइन शॉपिंग्स, रिटेलर्स और मर्चेंट्स, एज लॉन्ग एज वो यूपीआई सर्विसेज यूज़ करते हैं, उनके पास क्यूआर कोड है या फिर यूपीआई आईडी है जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से एसोसिएटेड होती है, तो आप ये ट्रांजैक्शन इजीली किसी भी इंसान के साथ कर सकते हैं। इसी के साथ हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी Jaano mobile application Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं और गवर्नमेंट स्कीम से जुड़ी सभी जानकारी वहां प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही आप हमारी ई मित्र सर्विसेज भी ले सकते हैं। आपसे मिलेंगे हम अगली वीडियो में। धन्यवाद।